नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer दुष्यंत शर्मा स्वागत करता हूं आपको अपने इस नए वीडियो में। आ, हमारी जो श्रृंखला चल रही है लव मैरिज और उसमें आने वाली समस्याएं और ज्योतिष का दृष्टिकोण और किस तरह ज्योतिष उसमें मदद कर सकता है, उसमें आज इस आज के वीडियो में हम आपको ये बता रहे हैं कि अब जो रेमेडीज़ बता रहे हैं सप्तम भाव पे, जैसे मैंने आपको बताया था कि यदि सप्तम भाव पे क्रूर ग्रहों का प्रभाव हो तो किस तरह की समस्याएं आती हैं। इसके बाद हम बात करेंगे शनि ग्रह की। यदि शनि ग्रह सप्तम भाव में हो, वो वापस मैं कहूँगा अलग बात है, यदि सप्तम भाव में मकर राशि, कुंभ राशि या तुला राशि है, यानी अगर कर्क लगन है, सिंह लगन है या मेष लगन है, तो वो नुकसान नहीं देगा, अन्य लगनों में वो नुकसान दे सकता है। तो शनि को क्या हम कहते हैं कि कहीं ना कहीं वो बहुत ज़्यादा ठंडा करता है, बहुत ज़्यादा ठंडा करता है। रिलेशनशिप इंसान के बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं, इंसान एक आइसोलेशन में जाने लगता है या डिटैचमेंट होने लगता है ड्यू टू सम रीज़न कि वो डिटैच रहता है, वो अपने पार्टनर से उतना तेज़ी से अटैच नहीं हो पाता जिस वजह से वो शादी करता है, या शादी का जो रीज़न है, या शादी से पहले, कई खासतौर पर लव मैरिज वालों को ये लगता है कि शादी से पहले, क्योंकि शादी से पहले सप्तम भाव एक्टिव नहीं था, केवल पंचम भाव एक्टिव था, जिसको हम प्रेम का घर कहते हैं, विचार का घर, प्रेम का घर। तो जब तक प्रेम था तब तक तो भाई से बड़ी अटैचमेंट थी, जैसे शादी हुई अटैचमेंट चली गई। ऐसा तो नहीं है कि शनि किसी खराब कंडीशन में आपके सप्तम भाव से संबंध बना रहा हो, देख रहा हो, अच्छा ये बैठा हो चाहे देख रहा हो, प्रभाव का मतलब केवल बैठा नहीं है, मंगल में भी चाहे मंगल बैठा हो सप्तम भाव में या मंगल सप्तम भाव को देख रहा हो, दोनों कंडीशन में। और यदि उसकी शत्रु राशि गलती से बढ़ गई, मिथुन राशि, कन्या राशि और ऐसी कोई राशि सप्तम भाव में पड़ रही है जिससे उसका शत्रु भाव है, तो वो बहुत ज़्यादा ग्रह शत्रु राशि को नुकसान पहुंचाते हैं। तो यदि शनि का प्रभाव सप्तम भाव में ज़्यादा आ गया तो ये डिटैचमेंट का प्लेनेट है, डिटैचमेंट देता है। तो जैसे विवाह हुआ डिटैचमेंट होने लगा, उस व्यक्ति की वहाँ पे घर में मन नहीं लग रहा है या अपने स्पाउस के साथ मन नहीं लग रहा, अगर इस तरह की समस्या है तो विवाह का तो मतलब ही अटैचमेंट है, विवाह का मतलब ही को एक साथ रहना है, लाइफ टाइम हमारे को साथ रहना है, केवल एक कोहैबिटेंट नहीं है जैसे रूम पार्टनर साथ रहते हैं, ऐसे कोहैबिटेंस नहीं है ना, ये तो एक एक बहुत गहरा, एक पावन पवित्र एक रिश्ता है विवाह। तो यदि विवाह में अगर आपको ऐसा लगता है कि आप डिटैच हो रहे हैं या आपका पार्टनर डिटैच हो रहा है, तो देखिए अगर सप्तम भाव पे शनि का प्रभाव तो नहीं है। और यदि ऐसा प्रभाव आपका ज्योतिषी आपको बताता है या आपको दिखता है, आप जानते हैं, तो इसके कुछ उपाय हैं। जैसे मैंने आपको पिछले में भी कहा था, वो इसमें भी है कि दशरथ कृत शनि स्तोत्र बहुत अच्छा एक जाप है, पाठ है, जिसका आप अगर नियम से पाठ करते हैं तो बहुत ज़्यादा वो आपको आराम दे सकता है। साथ के साथ इसके कुछ स्टोन्स होते हैं जो लाइट स्टोन्स होते हैं, जैसे एक बड़ा ही सिंपल उसका हिंदी में नाम है कटेला जमुनिया, एक इस तरह का एक जेम स्टोन है जिसको इंग्लिश में एमेथिस्ट कहते हैं। तो एमेथिस्ट को यदि आप धारण करते हैं तो भी वो आपको काफ़ी हद तक आपके शनि को शांत करता है। नीलम वगैरह तो देखिए बहुत ही एक्सट्रीम सलाह हो तभी आप करना, यदि आपका जोशी आपको नीलम धारण करने की कहते हैं तो भी कर सकते हैं, परंतु इसका उसके साइड इफेक्ट कुछ हो सकते हैं, इनका साइड इफेक्ट कोई नहीं। अगर आप जमुनिया पहनते हैं तो बहुत हद तक वो आपको इस चीज़ में रिलैक्स कर सकता है। साथ के साथ आप अपना जो आ, शनिवार के दिन यदि कोई साथ में कोई सेवा कार्य करते हैं, शनिवार के दिन यदि साथ में कोई सेवा कार्य करते हैं, कहीं दान पुण्य करने जाते हैं, कोई वृद्धाश्रम है, कोई बाल आश्रम है, यदि वहाँ पे साथ वो जोड़ा साथ में जाना चालू करे तो भी उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। साथ के साथ विष्णु भगवान की आराधना से भी शनि बहुत ज़्यादा शांत होता है। चौथी बात, ग्रेटिट्यूड। जितना जीवन में ग्रेटिट्यूड से आप भरेंगे, जितना धन्यवाद देंगे, जितनी शिकायत देंगे करेंगे जीवन में परमात्मा को, जितनी शिकायत करेंगे शनि उतना रुष्ट होता जाएगा। जितना ग्रेटिट्यूड देते जाएंगे, जितना धन्य भाव से भरे रहेंगे, शनि उतना आपका अच्छा रहेगा और उतनी अच्छी अटैचमेंट आपकी लाइफ में लाएगा। साथ में किसी जीव को कभी यदि आप परमानेंट, जैसे अगर कोई पेट पाल सकते हैं, कोई कुत्ता है, बिल्ली है, कोई किसी के पास जगह ज़्यादा है, कोई गाय है, भैंस है, कोई पेट पाल सकते हैं और उसकी सेवा करें, सेवा की दृष्टि से और प्रेम की दृष्टि से अगर आप कोई पेट पाल सकते हैं तो वो बहुत अच्छा है। या जीवों को, निरीह जो जीव हैं उनकी कोई सेवा करते हैं तो भी शनि बहुत अच्छा होता है। आ, जो पुरानी जो घड़ी होती है, घड़ी भी अगर आप पहने, और पुराना ऐसे लोगों के घर में कोई भी कबाड़े का सामान नहीं होना चाहिए, पुराना सामान, कोई इस तरह का सामान, कोई रद्दी भरी हुई है आ, या बहुत पुराने कपड़े हैं वो ही रखे हुए हैं, तो जो आपकी केवल ज़रूरत का है वो रखें और बाकी चीज़ या तो दान कर दें या उसको घर से निकाल दें, कोई नकारात्मक ऊर्जा इस तरह की ना हो। तो बहुत ज़्यादा प्रभाव आप इसका देख सकते हैं यदि शनि को शांत करने का। ये बहुत ही अच्छे अच्छे और छोटे छोटे उपाय हैं जो आप स्वयं कर सकते हैं। तो मेरी आप सबसे ये एक रिक्वेस्ट है कि अगर देखो आपने लव मैरिज किया है, लव से अच्छा कुछ नहीं, प्रेम किया है तो उसको निभाइए। उसमें यदि कोई भी समस्या आ रही है, एक बार आपको समझ नहीं आ रहा होता फिजिकल लेवल पे, इन आंखों से, शरीर की दृष्टि से कि यार क्या समस्या, हम सब पहले सब ठीक था, अब अचानक क्या खराब हो गया, तो आप निश्चित तौर पे हो सकता है आपकी कोई दशा परिवर्तित हुई हो, कोई ग्रह खराब बैठा हो, तो एक बार कुंडली की एक अच्छे ज्योतिषी की जो आपको गाइड कर पाए उसकी मदद लेना बहुत ज़रूरी है। हमारा ये जो AstroJan आपका आपके एंड्रॉयड प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, आप इसे डाउनलोड कीजिए। हमारे पास बहुत अच्छे astrologers की टीम है, आप उनसे संपर्क कर सकते हैं।
भारत के बेहतरीन एस्ट्रोलॉजर से बात करने के लिए अभी डाउनलोड करें AstroJan एप्लीकेशन। प्ले स्टोर पर क्लिक करें, सर्च में AstroJan टाइप करें और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाने के बाद आप जीमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर की मदद से लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन हो जाने के बाद यहाँ पर एस्ट्रोलॉजर की लिस्ट आप चेक कर सकते हैं और जिस भी एस्ट्रोलॉजर से आप बात करना चाहते हैं उसके आइकॉन पर क्लिक करें। उसके बाद एस्ट्रोलॉजर का प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको दो बटन दिखेंगे, कॉल या चैट। अपनी सुविधा अनुसार बटन का सिलेक्शन करें। फिर उसके बाद आपको अपना वैलेट रिचार्ज करना होगा। रिचार्ज पर क्लिक करें और हमेशा फर्स्ट रिचार्ज ऑफर का प्रयोग करें। वैलेट रिचार्ज होने के बाद आप एस्ट्रोलॉजर से कनेक्ट हो जाएंगे। तो बिल्कुल भी देर ना करें, अपनी समस्याओं के समाधान के लिए भारत के बेहतरीन एस्ट्रोलॉजर से बात या चैट करने के लिए डाउनलोड करें जन जन के लिए AstroJan.